Hi students, my name is Faiz Sakir. Welcome to the second lesson of your geography, abiotic resources, land, soil and water. बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग सॉइल प्रोफाइल को डिस्कस करेंगे, सॉइल प्रोफाइल के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कहता है कि मिट्टी अलग-अलग तरह की होती है। There are different types of soil, और हर मिट्टी की अपनी अलग खूबी होती है। Each soil has its own characteristics. कह रहा है कि अगर आप किसी भी मिट्टी को गहराई तक खोदें तो आप पाएंगे कि मिट्टी कई लेयर्स से बनी होती है। Soil is made of different layers. अब यहाँ पर कौन-कौन सा लेयर है ये बता रहा है। O, A, E, B, C, R. ये जो है वो सॉइल के लेयर होते हैं जिनको हॉरिजन्स भी कहते हैं। कहता है कि most soils have three major horizons, A, B, C. कहता है कि मैक्सिमम मिट्टी जो है आप देखेंगे कि उसमें तीन परतें होती हैं, A, B, C, and some have an organic horizon A, O sorry. और कहता है कि कुछ जो मिट्टी जो होती है उसमें जो है एक ऑर्गेनिक हॉरिजॉन ओ भी पाया जाता है। तो अभी हमने पढ़ा कि मिट्टी जो है वह अलग-अलग तरह की होती है, हर मिट्टी की अपनी अलग खूबी होती है। मिट्टी जो है वह अलग-अलग तरह के लेयर से बनी होती है। मैंने आपको लेयर का नाम बताया O, A, E, B, C, R. फिर मैंने आपको बताया कि मैक्सिमम मिट्टी जो होती है उसमें तीन हॉरिजॉन्स, तीन परत पाए जाते हैं, ए, बी और सी, जबकि कुछ मिट्टी में एक और परत हॉरिजॉन ओ भी पाया जाता है जो कि ऑर्गेनिक होता है। कह रहा है कि ज़्यादा, ज़्यादातर मिट्टी में तीन हॉरिजॉन्स होते हैं, ए, बी और सी, जो मैंने आप, अभी आपको बता दिया। अब हम सबसे पहले जो है हॉरिजॉन ओ के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हॉरिजॉन ओ यहाँ पर कह रहा है कि ज़्यादातर ऑर्गेनिक मैटर जैसे डिकम्पोजिंग लीव्स इसी हॉरिजॉन में पाए जाते हैं। मतलब ऑर्गेनिक मैटर जो है वह हॉरिजॉन ओ में ही पाए जाते हैं जनरली। किसी मिट्टी में हॉरिजॉन ओ की परत पतली होती है, जबकि किसी मिट्टी में हॉरिजॉन ओ की परत मोटी होती है, जबकि किसी मिट्टी में हॉरिजॉन ओ पाया ही नहीं जाता है। तो यहाँ पर हॉरिजॉन ओ के बारे में बता रहा है कि हॉरिजॉन ओ में आप देखेंगे कि ऑर्गेनिक मैटर्स जैसे डिकम्पोजिंग लीव्स वगैरह पाए जाते हैं। ये जो हॉरिजॉन ओ है सब मिट्टी में एक तरह से नहीं पाया जाता है। किसी मिट्टी में इसकी परत जो है वह मोटी होती है, किसी में पतली होती है, जबकि किसी मिट्टी में जो है हॉरिजॉन ओ पाया ही नहीं जाता है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया इंट्रोडक्शन में। उम्मीद है कि आपको ओ हॉरिजॉन अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम ए हॉरिजॉन के बारे में डिस्कस करते हैं, पढ़ते हैं, यानी टॉप सॉइल के बारे में पढ़ते हैं। ए हॉरिजॉन में मिनरल्स के अलावा ऑर्गेनिक मटेरियल पाए जाते हैं जो प्लांट्स और दूसरे ऑर्गेनिजम्स के जिंदा रहने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो ए हॉरिजॉन में क्या पाया जाता है? ए हॉरिजॉन में ऑर्गेनिक मटेरियल्स पाए जाते हैं जो कि प्लांट के ज़िंदा रहने के लिए और जो ज़मीन के अंदर जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं उनके ज़िंदा रहने के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही अहम है। तो हॉरिजॉन ए समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग हॉरिजॉन ई के बारे में पढ़ते हैं। ई हॉरिजॉन कहता है कि ई हॉरिजॉन अक्सर पुरानी मिट्टी और जंगल के मिट्टी में पाई जाती है, पाई जाती है। Minerals, organic matter, sand, soil और लिस्ट ऑफ क्ले आप देखेंगे कि ई हॉरिजॉन में पाए जाते हैं। तो अभी हमने पढ़ा कि ओ हॉरिजॉन में जो है वह ऑर्गेनिक मैटर पाए जाते हैं, डिकम्पोजिंग लीव्स जो है। ए हॉरिजॉन में ऑर्गेनिक मटेरियल्स पाए जाते हैं जो कि प्लांट्स और दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। मतलब मिनरल्स के अलावा ए हॉरिजॉन में जो है ऑर्गेनिक मटेरियल भी पाए जाते हैं। ए हॉरिजॉन में मिनरल्स तो पाया ही जाता है। ई हॉरिजॉन में अभी मैंने आपको बताया कि ई हॉरिजॉन में जो है वह minerals, organic matter, sand, silt और लिस्ट ऑफ क्ले पाया जाता है। और ये जो हॉरिजॉन जो है ये जनरली पुरानी मिट्टी और जंगल के मिट्टी में पाई जाती है ये परत। चलिए अब हम लोग बी हॉरिजॉन के बारे में डिस्कस करते हैं, यानी सब सॉइल के बारे में। कहता है कि इस परत में, मतलब इस हॉरिजॉन में मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, मिनरल्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं।
सी हॉरिजॉन मतलब पेरेंट मटेरियल। कहता है क्या, सी हॉरिजॉन अर्थ के सरफेस पर जमी हुई वह परत है जिससे मिट्टी का विकास हुआ है, मिट्टी का डेवलपमेंट हुआ है। मतलब मिट्टी का डेवलपमेंट जो है वह सी हॉरिजॉन पर जो परत, अर्थ के सरफेस पर जो परत पाया जाता है सी हॉरिजॉन में, उसी से मिट्टी का डेवलपमेंट हुआ है। अब हम लोग जो है वह आर हॉरिजॉन के बारे में डिस्कस कर लें। कहता है कि आर हॉरिजॉन मिट्टी नहीं है, यह सी हॉरिजॉन के नीचे पाई जाती है। इसमें ग्रेनाइट, बेसाल्ट, क्वार्टजाइट, लाइमस्टोन और सैंडस्टोन पाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हमने सॉइल प्रोफाइल को डिस्कस किया। मैंने आपको बताया कि मिट्टी जो है वह अलग-अलग तरह की होती है, हर मिट्टी की अपनी अलग खूबी होती है। मिट्टी जो है वह डिफरेंट लेयर्स से बनी होती है। मैंने आपको लेयर का नाम बताया O A E B C R. फिर मैंने आपको बताया कि मैक्सिमम मिट्टी जो है उसमें तीन हॉरिजॉन्स होते हैं, तीन परत होती है ए, बी और सी। हालांकि कुछ मिट्टी में हॉरिजॉन ओ भी पाया जाता है, मतलब परत ओ भी पाया जाता है। फिर मैंने आप फिर मैंने आपको बताया कि हॉरिजॉन ओ में ऑर्गेनिक मैटर्स जैसे डिकम्पोजिंग लीव्स वगैरह पाए जाते हैं। हॉरिजॉन ए में मिनरल्स के अलावा ऑर्गेनिक मटेरियल पाए जाते हैं जो कि प्लांट्स और दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर मैंने आपको बताया कि हॉरिजॉन ई या ई हॉरिजॉन में जो है minerals, organic matter, sand, silt और लिस्ट ऑफ क्ले पाया जाता है। और ये जो हॉरिजॉन जो है, परत जो है, वह जनरली मिट्टी और जो पुरानी मिट्टी और जंगल के मिट्टी में पाया जाता है। बी हॉरिजॉन, सब सॉइल को बी हॉरिजॉन कहते हैं। इस लेयर में मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं। उसके अलावा मैंने आपको बताया कि सी हॉरिजॉन अर्थ के सरफेस पर जमी हुई वह परत है जिससे मिट्टी का डेवलपमेंट हुआ है, मिट्टी का विकास हुआ है। आर हॉरिजॉन मैंने आपको बताया कि आर हॉरिजॉन जो है वो मिट्टी नहीं है, यह सी हॉरिजॉन के नीचे है। इसमें ग्रेनाइट, बेसाल्ट, क्वार्टजाइट, लाइमस्टोन और या सैंडस्टोन पाया जाता है। तो अब आपको जो है उम्मीद है कि सॉइल प्रोफाइल जो है वह बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम लोग इसी लेसन को कंटिन्यू करेंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। That's all, thank you. Video देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।